नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 17 अप्रैल। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। 25 अप्रैल तक विधानसभा में लगा ताला। कोविड 19 के बढ़ते मामलों को लेकर राजद ने जारी किया अपना बयान। एनआईटी patna की कोमल को माइक्रोसॉफ्ट से 40 लाख का मिला पैकेज। Bihar में कोरोना के नए स्वरूप के सैंपल भेजे गए भुवनेश्वर और पुणे। अब चले बढ़ते हैं 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IGCAR ने निकाली रिक्तियां। भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग के तहत आने वाली इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र में तीन सौ सैंतीस पदों पर वैकेंसी निकाली है। आवेदन की प्रक्रिया 15 अप्रैल से शुरू होगी और 14 मई तक www.igcar.gov.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन किया जा सकेगा। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ग्रेजुएट इंजीनियर टेक्निकल ऑफिसर पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। एटमॉस्फेरिक साइंस और मेटेरियोलॉजी कैटेगरी के लिए सिर्फ एमएससी डिग्री धारक ही आवेदन कर सकते हैं। पीएचडी डिग्री धारक साइंटिफिक ऑफिसर पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। Bihar में कोविड 19 के डरा रहे हैं मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर छह हजार दो सौ तिरपन मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या तैंतीस हजार चार सौ पैंसठ पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 50, अरवल में संतानवे, औरंगाबाद में एक सौ बयासी, बांका में अंठावन, बेगूसराय में दो सौ संतावन, भागलपुर में तीन सौ छियासी, भोजपुर में एक सौ बयालीस, बक्सर में उनतीस, दरभंगा में छप्पन, east Champaran में एक सौ चौवालीस, गया में पांच सौ नब्बे, गोपालगंज में एक सौ तिरपन, jamui में सैंतीस, jehanabad में एक सौ उनचालीस, कैमूर में तिरपन, katihar में छप्पन, khagaria में इकतीस, kishanganj में सड़सठ, lakhisarai में उनचास, madhepura में बानवे, madhubani में छप्पन, munger में एक सौ बहत्तर, मुजफ्फरपुर में तीन सौ बानवे, nalanda में एक सौ सत्रह, nawada में सौ, patna में तेरह सौ चौसठ, पूर्णिया में एक सौ सैंतीस, rohtas में एक सौ उनहत्तर, saharsa में एक सौ पंद्रह, samastipur में एक सौ पांच, saran में दो सौ अड़तालीस, shiekhpura में बत्तीस, sheohar में उन्नीस, sitamarhi में उनतीस, siwan में एक सौ सैंतालीस, supaul में पचास, vaishali में एक सौ सत्रह, West Champaran में एक सौ इक्यावन मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही सैंतालीस ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन उनका सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में अठारह सौ तिरपन मरीज ठीक हुए हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख बहत्तर हजार चार सौ तीन पर पहुंच गई है। Bihar में लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू को लेकर 18 अप्रैल को होगा फैसला। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Bihar में बेलगाम बढ़ रहे कोविड 19 के मामलों को लेकर अब अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि Bihar में लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू के बारे में कोई भी फैसला अभी नहीं लिया गया है। आज सर्वदलीय बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी, जहां मुख्यमंत्री Nitish Kumar Bihar में कोविड 19 की परिस्थिति के बारे में चर्चा करेंगे। इसके साथ ही ऑक्सीजन की कमी को लेकर भी बात होगी। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि Bihar में लॉकडाउन या नाइट कर्फ्यू को लेकर चर्चा होगी और अठारह अप्रैल को ही कोई फैसला हो सकेगा।
एनआईटी patna की कोमल को माइक्रोसॉफ्ट से 40 लाख का मिला पैकेज। Bihar में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, क्षेत्र चाहे जो भी हो, बिहारी प्रतिभाओं ने हरदम Bihar का नाम ऊंचा किया है। इसी बीच patna के एनआईटी और आईआईटी के छात्रों से जुड़ी एक अहम खबर सामने आई है, जिसके तहत एनआईटी patna में सीएस विभाग की कोमल पांडे का कैंपस सिलेक्शन हो गया है, जिसके तहत माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने उन्हें अपने साथ काम करने का मौका दिया है। कोमल को इस साल अभी तक का सर्वाधिक चालीस लाख रुपए का पैकेज मिला है। एनआईटी patna में पढ़ने वाली कोमल गोरखपुर की रहने वाली है। उन्हें कम अंक आए थे और इस कारण ही उन्हें एनआईटी patna में इंटीग्रेटेड एमएससी में दाखिल लेना पड़ा, लेकिन उन्होंने यह नजीर पेश की है कि मेहनत के बल पर आगे निकला जा सकता है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे शिवनाथ सिंह की। Bihar का नाम जब भी लिया जाता है तब तब सहन शक्ति की मिसाल दी जाती है। अक्सर ये कहा जाता है कि बिहारियों में सहन शक्ति काफी ज्यादा होती है। इसी का प्रमाण Bihar के रहने वाले शिवनाथ सिंह ने दिया है। शिवनाथ सिंह का जन्म 11 जुलाई को बक्सर जिले के मंझरिया में हुआ था। खबरों की माने तो तिरहान एशियाड उन्नीस सौ चौहत्तर में 5000 मीटर की दौड़ स्पर्धा में 108 नंबर की जर्सी पहनकर 14 मिनट 20 सेकंड का समय निकाल उन्होंने भारत को स्वर्ण पदक दिलाया था। इसके साथ ही उन्होंने 10,000 मीटर की दौड़ में रजत पदक भी अपने नाम किया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि Bihar के लाल ने दोनों ही रेस नंगे पांव जीते थे और इतिहास रच दिया था। Covid-19 के इलाज के लिए रेट है फिक्स। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए निर्णय के आलोक में Covid-19 से संक्रमित मरीजों का निजी चिकित्सा संस्थानों में इलाज हेतु जिलावार वर्गीकरण और दर का निर्धारण किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने शहर जिला को तीन श्रेणियों में बांटा है। इसके तहत एनएबीएच मान्यता प्राप्त अस्पताल में सामान्य रूप से बीमार मरीजों को दस हजार, गंभीर रूप से बीमार पंद्रह हजार और अति गंभीर रूप से बीमार हेतु अठारह हजार निर्धारित किए गए हैं। इसके साथ ही दूसरी श्रेणी के तहत patna के एनएबीएच मान्यता प्राप्त अस्पतालों में मान्य सामान्य रूप से बीमार को 8000, गंभीर रूप से बीमार हेतु 12000 और अति गंभीर रूप से बीमार हेतु 14400 निर्धारित किए गए हैं। हालांकि इस दायरे में एनएबीएच मान्यता प्राप्त जो अस्पताल नहीं है उनको बाहर रखा गया है। वहीं आखिरी श्रेणी में patna में स्थित श्रेणी एक के निजी अस्पतालों के दरों में साठ प्रतिशत अधिकतम निर्धारित की गई है। इसे एनएबीएच मान्यता प्राप्त अस्पताल में सामान्य रूप से बीमार को 6000, गंभीर रूप से बीमार को 9000, प्रति गंभीर रूप से बीमार को दस हजार आठ सौ निर्धारित किए गए हैं। वहीं एनएबीएच मान्यता प्राप्त जो भी अस्पताल नहीं है वहां पर मरीजों को थोड़ी राहत जरूर दी गई है। Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर रास्ता हुआ साफ। Bihar में आयोजित पंचायत चुनाव में ईवीएम को लेकर सारा दांव पेच फंसा हुआ था। हालांकि अब राज्य निर्वाचन आयोग और चुनाव आयोग के बीच हुई बैठक के बाद इस मामले का हल निकाल लिया गया है, जिसके तहत अब सिंगल पोस्ट ईवीएम से पंचायत चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बीच गुरुवार को दूसरे दिन की बैठक में सहमति बन गई है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव योगेंद्र राम ने देर शाम तक नई दिल्ली स्थित भारत निर्वाचन आयोग परिसर में आयोजित बैठक के बाद ईवीएम से चुनाव कराए जाने को लेकर दोनों आयोग के बीच सहमति कायम होने की जानकारी दी है। इसके बाद अब मल्टी पोस्ट ईवीएम से पंचायत चुनाव कराने की संभावना खत्म हो गई है।
NMCH के बाद जेएलएनएमसीएच और एएनएमएमसीएच को बनाया जाएगा कोविड डेडिकेटेड अस्पताल। Bihar में Covid-19 की स्थिति लगातार खराब होती जा रही है, जिसके बाद अब सरकार भी अब एक्शन मोड में नजर आ रही है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने nalanda मेडिकल कॉलेज अस्पताल को Covid-19 डेडिकेटेड अस्पताल बनाने की बात कही है। इसके बाद अब दो और बड़े अस्पतालों को Covid-19 डेडिकेटेड अस्पताल बनाने का फैसला लिया गया है, जिसके तहत स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने साल और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बड़ी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि भागलपुर के जेएलएनएमसीएच और गया के एएनएमएमसीएच को Covid-19 डेडिकेटेड अस्पताल बनाया जाएगा। राज्य के सभी संग्रहालयों को 15 मई तक बंद करने का जारी हुआ आदेश। Bihar में सभी संग्रहालयों को बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया है। कला संस्कृति एवं युवा कला संस्कृति एवं युवा विभाग में Bihar के सभी संग्रहालयों को 15 मई तक बंद करने का आदेश दिया है। प्रधान सचिव के आदेश के बाद विभाग ने पत्र जारी कर तत्काल प्रभाव से राज्य सरकार द्वारा संचालित सभी संगठनों के लिए आदेश जारी किया है। अब को बता दें कि Covid-19 के माहौल में भी सभी संग्रहालय खुले हुए थे। हालांकि जिस तरीके से मामले बढ़ रहे हैं, ऐसे में इस बात की चिंता जताई जा रही थी कि संक्रमण और तेजी से फैल सकता है। Bihar के एक और आईएएस पाए गए Covid-19 पॉजिटिव। आम नागरिकों के साथ साथ अब वरिष्ठ पद पर पदस्थापित अधिकारी भी Covid-19 की चपेट में आ रहे हैं। इसी क्रम में एक और आईएएस की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने की खबर सामने आई है। मिली जानकारी के अनुसार nalanda के डीएम योगेंद्र सिंह की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। उन्होंने आरटीपीसीआर जांच के लिए सैंपल दिया था। बीते दिन उनकी जांच रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। इसके बाद उनके आवास और कार्यालय को सैनिटाइज करवाया गया है। साथ ही मिलने वालों से कोरोना जांच करवाने की अपील की गई है। Covid-19 के बढ़ते मामलों को लेकर राजद ने जारी किया अपना बयान। राजद ने भले ही Covid-19 के बढ़ते माहौल को लेकर अपना कार्यालय बंद कर दिया हो, लेकिन बयानबाजी का सिलसिला जारी है। इसी क्रम में राष्ट्रीय जनता दल के राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ नेता मनोज झा ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि देश में Covid-19 के मामले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, हालात बेकाबू होते जा रहे हैं। Covid-19 के कारण इतने लोगों की जान जा रही है, अस्पतालों में बेड की कमी हो रही है। ऐसे में जरूरी है कि सरकार, विपक्ष और एक्सपर्ट एक साथ बैठकर कोरोना से लड़ने के लिए जरूरी रणनीति पर सबकी राय ली जाए। 25 अप्रैल तक विधानसभा में लगा ताला। Bihar विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने सभी सचिवालय में तेजी से बढ़ रहे Covid-19 के संक्रमण को ध्यान में रखते हुए विधानसभा को 25 अप्रैल तक पूरी तरीके से बंद करने का आदेश जारी कर दिया है। पहले से निर्धारित अति महत्वपूर्ण कार्यों का निष्पादन सिर्फ किया जाएगा। कार्यालय बंदी की इस अवधि में सभी पदाधिकारी कर्मचारी को मुख्यालय में रहने और इस अवधि में अपना मोबाइल ऑन रखने का आदेश दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार कार्यालय बंद रहने के दौरान सभी सचिवालय के सभी शाखाओं को सैनिटाइज किए जाने का आदेश जारी किया गया है। इस आदेश के बाद विजय कुमार सिन्हा ने कहा है कि कोई भी सरकार चिकित्सक के माध्यम से मात्र बीमारी का इलाज करा सकती है। महामारी का इलाज सावधानी, सतर्कता और समाज की जागरूकता पर निर्भर करता है। sitamarhi के हलेश्वर स्थान में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। जानकी जन्मभूमि sitamarhi शहर से 5 किलोमीटर उत्तर फतेहपुर गिरमिसानी गांव में स्थित भगवान शिव का अति प्राचीन मंदिर है। पुराणों के अनुसार यह इलाका मिथिला राज्य के अधीन था। एक बार पूरे मिथिला में अकाल पड़ा था, तब ऋषि मुनियों की सलाह पर राजा जनक ने अकाल से मुक्ति के लिए हलेष्ठी यज्ञ किया था। राजा जनक ने इसी स्थान से हल चलाना शुरू किया था और 5 किलोमीटर की दूरी तय कर sitamarhi के पुनौरा गांव पहुंचे थे, जहां हल के सिरे से मां जानकी धरती से प्रकट हुई और इसके साथ ही घनघोर बारिश होने लगी थी और इलाके में अकाल समाप्त हुआ।
Bihar में कोरोना के नए स्वरूप के सैंपल भेजे गए भुवनेश्वर और पुणे। Covid-19 की दूसरी लहर देखने को मिल रही है। जितनी तेजी से मामले बढ़ रहे हैं, इसके बाद से इसके स्वरूप की पहचान के प्रयास शुरू हो गए हैं। राज्य सरकार इस काम में भुवनेश्वर और पुणे के बायोलॉजी लैब की मदद की ली जा रही है। यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने दी है। प्रत्यय अमृत ने बताया कि Covid-19 का नया स्वरूप ब्राजील या ब्रिटेन का है या नहीं, यह बात निश्चित रूप से कुछ कहना संभव नहीं है, लेकिन इतना तय है कि कोरोना का नया वेरिएंट तेजी से फैलता है। पिछले साल जो Covid-19 का स्वरूप था वो इतनी तेजी से फैलने वाला नहीं था। मुंबई सेंट्रल और samastipur के बीच चलाई जा रही है स्पेशल ट्रेन की अवधि में हुआ विस्तार। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए मुंबई सेंट्रल और samastipur के मध्य चलाई जा रही Mumbai central Samastipur Mumbai central special train का परिचालन एक दिन के बजाय हफ्ते में चार दिन किया जाएगा। पहले के निर्णय के अनुसार स्पेशल ट्रेन का परिचालन मुंबई सेंट्रल से samastipur के लिए पंद्रह, बाईस और उनतीस अप्रैल को और samastipur से मुंबई के लिए सत्रह, चौबीस अप्रैल को और एक मई दो हज़ार इक्कीस को निर्धारित किया गया था। लेकिन लंबी प्रतीक्षा सूची को देखते हुए अब स्पेशल ट्रेनों का परिचालन सप्ताह में एक दिन के बदले चार दिन किया जाएगा, जिसके बाद रेलवे ने यह साफ कर दिया है कि इस ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों को Covid-19 से बचाव के लिए जारी किए गए प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य होगा। Covid-19 के बावजूद दिखी मां की ममता। Covid-19 का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में खून के रिश्ते को तार तार करने की खबरें भी लगातार सामने आती रही हैं। इसी क्रम में दरभंगा जिले से एक भावुक कर देने वाला मामला सामने आया है, जिसके तहत डीएमसीएच के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कोरोना पॉजिटिव अपने पांच महीने के बच्चे को भूख से बिलखता देख मां का कलेजा फट पड़ा। इसके बाद हर दर्द को पीछे छोड़कर आइसोलेशन वार्ड में घुस गई और अपने बच्चे को दूध पिलाने लगी। आपको बता दें, कुछ दिनों पहले ही दरभंगा के सदर प्रखंड के एक गाँव का पांच महीने का कोरोना संक्रमित बच्चा पाया गया है। हालांकि बच्चे के मां-बाप की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, लेकिन बच्चा Covid-19 की चपेट में आ गया है, जिसके बाद से लगातार उसे आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। लेकिन भूख से बिलखते अपने बच्चे को देखकर उसकी मां को रहा नहीं गया। सात समंदर पार से प्रोफेसर बिटिया ने रिटायर्ड पिता के लिए मांगी इंसाफ। Bihar सरकार शुरू से ही सुशासन राज के दावे करती आई है। हालांकि समय समय पर Bihar सरकार के इस दावे की पोल खुलती नजर आई है। इसी क्रम में अब तक और मामला एक और सामने आया है, जिसके तहत सात समंदर पार से एक महिला प्रोफेसर ने अपनी संपत्ति बचाने को लेकर गुहार लगाई है। खबरों की माने तो स्वीडन के गोटेनबर्ग यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर स्वाति पराशर ने Bihar सरकार से इंसाफ की गुहार लगाई है। स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज में शांति और विकास के प्रोफेसर स्वाति पराशर ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि उनकी जमीन पर लाल झंडे की आड़ में कुछ लोगों ने जबरन अतिक्रमण कर लिया है। हालांकि स्वाति पराशर के इस ट्वीट के बाद सरकार के मंत्री ने इसका जवाब दिया है और जल्द से जल्द पूरे मामले पर कार्रवाई की जाएगी। श्रवण कुमार ने प्रवासियों को उनके गांव में ही रोजगार देने की कही बात। Bihar में जैसे जैसे Covid-19 का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे प्रवासी मजदूरों की Bihar वापसी भी लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि इस बार Bihar लौट आए प्रवासियों को Bihar सरकार यहीं पर रोकने का मन बना रही है। यही कारण है कि ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने हाल ही में प्रवासी मजदूरों को दिए जाने वाले रोजगार को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि राज्य के सभी अड़तीस जिलों में मनरेगा योजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य जीविका सुरक्षा को सुदृढ़ करना है।
Bihar कैडर के आईपीएस अधिकारी रहे रंजीत सिन्हा ने दुनिया को कहा अलविदा। Covid-19 ने आम नागरिकों की जिंदगी छीन ली है। इसी क्रम में Bihar कैडर के आईपीएस अधिकारी रंजीत सिंह, जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर बैच के ऑफिसर रह चुके थे, उन्होंने बीते दिन आखिरी सांस ली है। खबरों की माने तो उन्होंने दिल्ली में अपना दम तोड़ा है। रंजीत सिन्हा लालू प्रसाद यादव के करीबी माने जाते थे। सीबीआई डायरेक्टर रहने पर उन पर कई गंभीर आरोप भी लगे थे। उन्होंने सीबीआई निदेशक से पहले आईटीबीपी जैसे कई अहम पद भी संभाले थे। पोस्ट ऑफिस खाता धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी। सभी खाता धारकों के लिए सभी खाता धारकों के लिए अहम सूचना। अगर आपका बचत खाता भी पोस्ट ऑफिस में है तो आपके लिए राहत की खबर सामने आई है। केंद्र सरकार ने हाल ही में post office savings account scheme 2019 के नियमों में बदलाव किया है, जिसके तहत पोस्ट ऑफिस बचत खाते में न्यूनतम बैलेंस नहीं रखने पर लगने वाले जुर्माने को घटाकर आधा कर दिया गया है। वित्त मंत्रालय की तरफ से जारी की गई अधिसूचना के अनुसार पोस्ट ऑफिस बचत खाते में न्यूनतम बैलेंस बरकरार नहीं रखने पर लगाए जाने वाले जुर्माने को सौ रुपए से घटाकर पचास रुपए कर दिया गया है। आपको बता दें, पोस्ट ऑफिस बचत खाता नियमों के अनुसार वर्तमान में खाता धारकों को पांच सौ रुपए का न्यूनतम बैलेंस अपने खाते में रखना अनिवार्य है। बीसीसीआई ने जारी की नई अनुबंध सूची। बीसीसीआई ने हाल ही में अपना सालाना कॉन्ट्रैक्ट जारी कर दिया है, जिसके तहत बीसीसीआई द्वारा जारी की गई नई सूची में भारतीय कप्तान विराट कोहली समेत रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह को ग्रेड ए प्लस श्रेणी में रखा गया है। इसके साथ ही ग्रेड ए में रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जडेजा, चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे, शिखर धवन, के एल राहुल, मोहम्मद शमी, ईशांत शर्मा, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या को रखा गया है। इसके साथ ही बी श्रेणी में रिद्धिमान साहा, उमेश यादव, भुवनेश्वर कुमार, शार्दुल ठाकुर, मयंक अग्रवाल का नाम शामिल है। वहीं सी श्रेणी में कुलदीप यादव, नवदीप सैनी, दीपक चाहर, शुभमन गिल, हनुमा विहारी, अक्षर पटेल, श्रेयस अय्यर, वॉशिंगटन सुंदर, यजुवेंद्र चहल और मोहम्मद सिराज का नाम शामिल किया गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से मानी जाती है। 2003 में 55 वर्ष बाद भारत ब्रिटेन संसदीय मंच का गठन आज के दिन हुआ था। उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रसिद्ध भारतीय राजनीतिज्ञ, सामाजिक कार्यकर्ता तथा उड़ीसा के भूतपूर्व मुख्यमंत्री बीजू पटनायक का जन्म आज के दिन हुआ था। सन उन्नीस सौ सतहत्तर में स्वतंत्रता पार्टी का जनता पार्टी में विलय आज के दिन हुआ था। भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में एल एस वी तीन रॉकेट का प्रक्षेपण आज के दिन किया था। भारत के बिलियर्ड्स और स्नूकर गीत सेठी का जन्म उन्नीस सौ इकसठ में आज के दिन हुआ था। भारत के द्वितीय राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन का उन्नीस सौ पचहत्तर में आज ही के दिन उन्होंने दुनिया को अलविदा कहा था। आज ही के दिन को विश्व हेमोफोलिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब घर बैठे बैठे सही करें पीएफ की डिटेल्स। घर बैठे बैठे अब आप भी अपने पीएफ अकाउंट से जुड़े गलत डिटेल को सही करवा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको unified portal dash M E M dot E P F India dot G O V dot in पर जाना होगा। इसके बाद आपको यूजर आईडी और पासवर्ड के साथ अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको कुछ विकल्प दिखाई देंगे, जिसमें से आपको मैनेज पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको मॉडिफाई बेसिक डिटेल्स पर क्लिक करना होगा। फिर जो स्क्रीन ओपन होगी उसमें उपलब्ध डिटेल यानी कि अवेलेबल डिटेल दी गई होगी। उसके बराबर में चेंजेस रिक्वायर्ड का कॉलम होगा, उसमें नाम, जन्मतिथि और लिंक का विकल्प मौजूद होगा। जो भी डिटेल आपको अपडेट करानी है उसे भरकर नीचे दिए गए अपडेट पर क्लिक कर दे।
कार्तिक आर्यन हुए दोस्ताना दो की शूटिंग से आउट। बॉलीवुड जगत से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि करण जौहर की फिल्म दोस्ताना दो में लीड रोल प्ले कर रहे एक्टर कार्तिक आर्यन रिप्लेस किए जा चुके हैं। करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शन से जुड़े एक सूत्र ने बताया है कि बीस दिन का शूट करने के बाद एक्टर ने आगे डेट देने से इनकार कर दिया। एक्टर के पास समय नहीं है। हालांकि खबरों की माने तो बताया जा रहा है कि कार्तिक आर्यन को फिल्म की स्क्रिप्ट ही पसंद नहीं आई थी। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 16 अप्रैल को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम चौवालीस हजार नौ सौ पचास रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार नौ सौ पचास रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो पैंसठ हजार दस रुपए था। वहीं पेट्रोल की बात करें तो राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत बानवे दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल की कीमत छियासी दशमलव पांच छह रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजू कुमार, Nitish Kumar, बली कुमार, इमरान खान, रोहित कुमार, धर्मेंद्र कुमार, मुन्ना सिंह, मुन्ना असलम, राज फुलेंद्र, रामप्रवेश, राज उदय कुमार, सुभाष कुमार, गजेंद्र सिंह, सोनी कुमारी, नीरज कुमार यादव, साहिल कुमार, मिस्टर रोशन कुमार, ओमकार सिंह, उजाला कुमारी, राजू कुमार, विकास शर्मा। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar सरकार की होने वाली बैठक में लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू को जारी कर देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।